A very warm welcome to all the aspirant of library and information science. सभी विद्यार्थियों को स्वागत है जो भी Library science से B L I S, C L I S, M L I S कर रहे हैं, कर चुके हैं, या आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो स्टूडेंट आपसे भी से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें ताकि उन तक भी जो lecture का नोटिफिकेशन है वो पहुँच सके। तो आज का जो वीडियो है इसमें हम बताने वाले हैं जो कि Librarian की वैकेंसी निकली हुई है यहाँ पे Rachi यूनिवर्सिटी में, that is Yogota Satsanga Mahavidyalaya से। और यहाँ पे देखिए Librarian की वैकेंसी नहीं है, यहाँ पे applicants are invited in the prescribe application form available on the college website, जो कि यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे जाके आप कुछ भी पता करना है वो कर सकते हैं। From eligible candidates for appointment to the post of librarian in the pay scale that is नौ हज़ार तीन सौ से लेके चौंतीस हज़ार आठ सौ तक आपको यहाँ पे पे स्केल मिलेगा। तो काफ़ी अच्छा पे स्केल है। और लास्ट डेट जो है इसका है नवंबर दस दो हज़ार इक्कीस। तो अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो इसके लिए अप्लाई ज़रूर करें। यहाँ पे इन्होंने पोस्ट जो है वो नहीं बताया है कि कितने पोस्ट हैं, तो आ, आ, वो आपको website पे जाकर पता चल जाएगा, या फिर आपको मतलब आपको भर देना है, क्या जाता है यहाँ पे, आपका पैसे नहीं लग रहे हैं इसमें। तो आप अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ज़रूर करें। फिर यहाँ पे देखिए फॉर मोर डिटेल यहाँ पे लिखा भी है, please visit the college website. Essential qualification and age की बात करें तो यहाँ पे a higher second class master degree in the subject other than library science, मतलब कि अगर आपने सेकेंड क्लास मास्टर डिग्री कर रखा है अदर देन Library science, ये तो है एक क्राइटेरिया, मतलब इसको आप स्किप भी कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे दूसरा जो क्राइटेरिया जो कि इंपॉर्टेंट है, मास्टर डिग्री आपने कर रखा है Library science, इंफॉर्मेशन साइंस या डॉक्यूमेंटेशन में आपका फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स हैं, तब आप इसके लिए एलिजिबल हैं। और उसके साथ आपके पास यहाँ पे कंप्यूटर का भी नॉलेज होना चाहिए, तो इस यहाँ पे ज़्यादा प्रेफरेंस रहेगा। एज रिलैक्सेशन जो है यहाँ पे relaxation of five sorry five percent का रिलैक्सेशन जो है वो मिलेगा ग्रेजुएट जो कि मास्टर डिग्री का रखा है शेड्यूल का, शेड्यूल ट्राइब या किसी अदर मतलब कास्ट के। तो ये पूरा यहाँ पे था। आ, साथ में यहाँ पे PG diploma in library automation and networking और यहाँ पे एक इक्विवेलेंट डिज़ायरेबल जो है वो सारी चीज़ें मांगी गई है। यहाँ पे उसके अलावा यहाँ पे एक्सपीरियंस वो मांगा गया है, experience candidates will be preference, वहाँ पे उनको ज़्यादा प्रेफरेंस मिलेगा।
और जॉब डिस्क्रिप्शन में ऑलमोस्ट यहाँ पे थर्टीन पॉइंट्स कुछ दिए हुए हैं, आप इन सबको पढ़ लेना। पंद्रह पॉइंट है, सोलह है सॉरी, इनको आप पढ़ लेना जो कि यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो लास्ट डेट बता दिया मैंने, एप्लीकेशन फ़ीस नहीं लग रहा है आपको, यहाँ पे मेल करना है इनके इनके मतलब सॉरी अप्लाई करना है इनके जो है उस पर जाके। और अगर आपने मास्टर डिग्री कर रखा है तभी आप इसके लिए अप्लाई करें, और अगर आपके पास नॉलेज है कंप्यूटर साइंस का तो इसके लिए अप्लाई करें। तो काफ़ी अच्छा है यहाँ पे Rachi के जो मतलब बिहार Jharkhand से जो स्टूडेंट है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो I hope आपको सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो समझ में आ गई होंगी, नहीं भी आई है कुछ इन्फॉर्मेशन तो आप College के जो website है वहाँ पे जाके विजिट कर सकते हैं या कमेंट बॉक्स में भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में किसी अलग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।